गुड इवनिंग, आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है ABHYAAS AGRI ACADEMY के यूट्यूब चैनल में। जल्दी से जल्दी जुड़ जाइए और हम स्टार्ट करते हैं जो हमारी AGRICULTURE MCQ SERIES चल रही है, आज उसका है पार्ट 35। ये जो एग्रीकल्चर की एमसीक्यू सीरीज है, एग्रीकल्चर के सभी कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ये जो एग्रीकल्चर की सीरीज है, एग्रीकल्चर के सभी कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, चाहे वो IBPS-AFO हो, चाहे वो हरियाणा ADO हो, मध्य प्रदेश के एग्जाम हो, छत्तीसगढ़ के एग्जाम हो, ठीक है, सभी एग्जाम्स के लिए क्या है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। चलिए स्टार्ट करते हैं। अगर आप हरियाणा ADO और IBPS-AFO की तैयारी करना चाहते हैं तो इसके लिए न्यू बैच स्टार्ट हुआ अभी 4 तारीख से, है ना। इसके लिए इन दोनों की जो फीस है वो 2000 है ये ऑफर के अंदर, है ना। अभी ऑफर चल रहा है तो इन दोनों की जो फीस है वो 2000 रुपये है, जिसमें live classes plus recorded video, test series सारी चीज़ मिलने वाली है। अगर आप यूपी टीजीटी पीजीटी की तैयारी कर रहे हैं, यूपी टीजीटी और पीजीटी की, उसका कोर्स मात्र 999 रुपये के अंदर है। अगर आप छत्तीसगढ़ के किसी एग्ज़ाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं जिसके अंदर आपको test series plus live classes R E O R H O, तो वो भी उपलब्ध है। या फिर एक मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़, एग्रीकल्चर के सभी कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स के लिए स्टूडेंट को क्या होता है, अलग-अलग एप्लीकेशन पर अलग-अलग, है ना, कि एफ ओ का कोर्स अलग खरीदना पड़ता है, FCI के लिए अलग कोर्स खरीदना पड़ेगी, ADO के लिए अलग खरीदना पड़ेगी। इन सब का एक सॉल्यूशन है कि भाई आप एक ही कोर्स ले सकते हैं, one course for all exams, ठीक है, सभी एग्जाम्स के लिए, ऑल एग्जाम्स के लिए एक सिंगल कोर्स VIJAYI BHAVA, जिसमें आपको सारे एग्जाम्स एग्रीकल्चर के कवर कराए जाएंगे, जिसके अंदर सारे एग्जाम, चाहे वो AFO, ADO, जितने भी एग्जाम होते हैं 1 ईयर के अंदर वो आपको सारे कवर किए जाएंगे। या फिर आप ऐसा ही कोई कोर्स लेना चाहते हैं जिसमें एमसीक्यू वीडियो सीरीज हो, जैसे हम यूट्यूब पर पढ़ते हैं वैसा ही अगर आपको एमसीक्यू सीरीज चाहिए 5000 एमसीक्यू, तो ये भी आपको मिल सकते हैं 500 रुपये मात्र। चलिए आज का जो हमारा सेशन है वह है एंटोमोलॉजी। प्रणाम, गुड इवनिंग, जय श्री राम, welcome. चलिए भाई, है ना, तो बताइए पहला क्वेश्चन आपका कहना था सर कि क्वेश्चन का लेवल बढ़ाइए, स्टैंडर्ड बढ़ाइए, तो आप अब भाग मत जाना, है ना, इस स्टैंडर्ड को देख के रखना, क्योंकि अगर आपसे क्वेश्चन नहीं बनते कोई बात नहीं है, इन क्वेश्चनों को आप क्या करना, नोट कर लेना, ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में डायरेक्ट पूछे जाएंगे, ठीक है, ये जो क्वेश्चन आपके एग्जाम में डायरेक्ट पूछे जाएंगे।
ठीक है, चलिए बताइए आप। तो wilting of groundnut plants in patches with damage roots is caused by. Groundnut के अंदर फटाफट बताएं, ग्राउंडनट के अंदर wilting of groundnut plants in patches with damage roots is caused by, कि ग्राउंडनट के अंदर विल्टिंग कौन करता है in patches and damaged roots, roots को कौन डैमेज पहुंचाता है। हाँ, हिंदी में बिल्कुल समझाएंगे कि भाई मूंगफली के अंदर आपको बताना है कि मूंगफली के अंदर कि मूंगफली की पत्तियों में जो है ना विल्टिंग होती है, ओकटा, पत्तियां सूखने लगती हैं, पत्तियां सूखने लगती है, ड्राई होने लगती हैं। साथ साथ में क्या होती है, जड़ें जो होती हैं वो भी क्या होती है, इन्फेक्टेड होती है, अफेक्ट होती हैं। तो किस पेस्ट के कारण ऐसा होता है? देखो एंटोमोलॉजी आपको इंग्लिश में पढ़ना चाहिए क्योंकि सिम्टम्स जो होते हैं इंग्लिश में आसानी से समझ आते हैं, हिंदी में सिम्टम्स का जो हिंदी होती है वो थोड़ा कठिन होती है। ठीक है, हिंदी जो होती है सिम्टम्स की वो थोड़ा टफ होती है। ठीक है, अब यहाँ पर पूछ रहे हैं कि किस पेस्ट के कारण ऐसा होगा, क्या लीफ माइनर के कारण, क्या टर्माइट के कारण, क्या व्हाइट ग्रब के कारण, या ऑल ऑफ these. बताइए फटाफट बताएं और लिंक को शेयर कर दें। तो यहाँ पर देखो, ठीक है, सिमरन चौहान, आंसर आएगा सी, व्हाइट ग्रब है ना, होलोट्राइचिया कंसनगोनिया। क्या आंसर आएगा? सी आंसर। तो बहुत सारे स्टूडेंटों का आंसर आ रहा है सी। ठीक है, बहुत सारे स्टूडेंटों का क्या आंसर आ रहा है? बिल्कुल सी, व्हाइट ग्रब के कारण ऐसा होगा, व्हाइट ग्रब के कारण ऐसा होगा। ठीक है ना, किसके कारण? व्हाइट ग्रब के कारण ऐसा होता है। चलिए सेकंड क्वेश्चन आपको बताना कि white grubs beetles lay eggs, white grub beetle कहाँ अंडे देता है? फटाफट बताएं कमेंट सेक्शन में और लिंक को शेयर कर दें, लिंक को आप क्या करें, शेयर कर दें। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपको बताना है कि व्हाइट ग्रब बीटल्स ले एग्स कहाँ अंडे देते हैं? On the upper side of the leaf, singly in loose soil up to the depth of 10 centimetre, near the root at the level of ground और विद इन the floor parts. कि भाई कहाँ अंडे देते हैं, फटाफट बताइए कहाँ पर व्हाइट ग्रब कहाँ अंडे देता है, फटाफट बताएं। तो यहाँ पर आंसर आ रहा है सिमरन चौहान बी आंसर, कोमेश कुवर्ती बी आंसर, ठीक, फिटनेस देवा बी आंसर। एक बार लिंक को आप शेयर कर दें, फटाफट बताइए कहाँ अंडे देता है? तो मृदा के अंदर है ना, सोइल के अंदर, मृदा के अंदर 10 सेंटीमीटर गहराई के अंदर क्या होता है, व्हाइट ग्रब अंडे देता है। तो इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? बी होगा। करेक्ट आंसर क्या होगा? बी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है। ठीक है, देखो आप क्या करना, अगर आपको क्वेश्चन वगैरह कुछ टफ लगते हैं तो आप इन क्वेश्चनों को नोट कर लेना क्योंकि ये एग्जाम में डायरेक्ट आने के चांसेस इनके ज़्यादा हैं। ठीक है, बिल्कुल सैंडी सोइल के अंदर देता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, scarification of groundnut pods is caused by, कि ग्राउंडनट जो फली होती है उसका स्कैरिफिकेशन ऐसे है ना, अगर ग्राउंडनट जो पोड है आपने देखा होगा कि ग्राउंडनट पोड जो होता है इस पर इस प्रकार से स्कैरिफिकेशन कौन बना देता है, किसके कारण ऐसा होता है, फटाफट बताइए। यस, हम व्हाइट ग्रब को नेशनल पेस्ट कहते हैं, बिल्कुल सही।
बताइए, scarification of groundnut pod is caused by क्या आएगा? ईयरविंग, टर्माइट, ब्लाइंड आंट या ऑल ऑफ these? क्या आंसर आएगा फटाफट बताएं। Scarification of groundnut pods is caused by, scarification of groundnut pods is caused by earwig, termite, blind ant या ऑल ऑफ these? फटाफट बताएं किसके कारण, अरे बताएं भाई। सिमरन का आंसर है बी, बाकी लोग भी आंसर बताएं फटाफट। अच्छा हिंदी देखो यार, ये तो आपको इंग्लिश है, इंसेक्ट का नाम हिंदी में मेरे को नहीं आते, इंसेक्ट की हिंदी का नाम मैंने कभी याद ही नहीं किया, मैंने हमेशा इंग्लिश में ही याद किया। मैं भी आपको ये रिकमेंड करूंगा कि आप इंसेक्ट के नाम तो कम से कम इंग्लिश में याद करें, इनकी हिंदी तो मुझे भी नहीं पता। इसको तो हाँ ये तो पता है दीमक कहते हैं, अब ईयरविंग को हिंदी में क्या कहते हैं मुझे नहीं मालूम, इतनी इनकी हिंदी बहुत कठिन होती है। तो आप कम से कम इंसेक्ट का नाम तो इंग्लिश में याद करिए यार, इतना तो इंग्लिश में आप बनता है, शुद्ध हिंदी मत पढ़िए बिल्कुल, क्योंकि एग्जाम में हो सकता है कि हिंदी आए नहीं, ईयरविंग ही लेकर आए, ठीक है ना। तो इसका करेक्ट आंसर टर्माइट, दीमक है ना, इसका करेक्ट आंसर है बी। टर्माइट के कारण ऐसा होता है। किसके कारण? टर्माइट के कारण ऐसा होता है। किसके कारण ऐसा होता है? टर्माइट के कारण ऐसा होता है। चलिए क्वेश्चन नंबर चार, द मस्टर्ड सोफ्लाई, आप जानते होंगे आरा मक्खी जिसे हम कहते हैं हिंदी में, आरा मक्खी शायद। मस्टर्ड सोफ्लाई ले एग्स कहाँ अंडे देती है? मस्टर्ड सोफ्लाई ले एग्स नियर, बताइए आप मस्टर्ड सोफ्लाई कहाँ पर अंडे देती है, फटाफट बताएं, बताइए कमेंट सेक्शन में। मस्टर्ड सोफ्लाई कहाँ अंडे देती है? Mustard sawfly lay eggs near leaf margin, roots, stem या फ्लावर, कहाँ अंडे देती है? मस्टर्ड, मस्टर्ड सोफ्लाई ले एग्स, फटाफट बताएं। मस्टर्ड सोफ्लाई जो होती है आरा मक्खी कहाँ अंडे देती है? लीफ मार्जिन, रूट्स, स्टेम या फ्लावर, कहाँ अंडे देती है? तो यहाँ पर है Ravichandra A answer, Simran A answer, Ritesh A answer, Ashu A, leaf margin, बिल्कुल सभी का आंसर ए आ रहा है, बहुत सही है। लीफ मार्जिन पर, कहाँ पर? लीफ मार्जिन पर है ना, जो है मस्टर्ड सोफ्लाई जिसको हम एथेलिया लोगेंस प्रोक्सिमा कहते हैं, जिसका साइंटिफिक नेम एथेलिया लोगेंस प्रोक्सिमा होता है, ठीक है, बिल्कुल लीफ मार्जिन पर अंडे देती, कहाँ पर? Leaf margin. चलिए मस्टर्ड सोफ्लाई प्यूपेट्स है ना, प्यूपेशन कहाँ होता है? मस्टर्ड सोफ्लाई के अंदर प्यूपेशन कहाँ होता है? फटाफट बताएं कमेंट सेक्शन में, एक बार लिंक को शेयर कर दो। बताइए आप मस्टर्ड सोफ्लाई के अंदर प्यूपेशन कहाँ होता है? सोइल के अंदर, लीव्स के अंदर, स्टेम के अंदर या नन ऑफ these? बताइए फटाफट। मस्टर्ड सोफ्लाई के अंदर जो है, मस्टर्ड सोफ्लाई है ना, के अंदर जो है प्यूपेशन कहाँ होता है? फटाफट बताइए।
In mustard sawfly pupation कहाँ होता है, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है क्योंकि एग्जाम में मस्टर्ड सॉफ्लाई एक ही ऐसा इंसेक्ट है जो हाइमेनोप्टेरा का जो कि डैमेज करता है। हाइमेनोप्टेरा के अंदर ये है ना मस्टर्ड सॉफ्लाई आती है हाइमेनोप्टेरा के अंदर, जिसके अंदर क्या करते हैं, जिसके अंदर आती है बेनिफिशियल इंसेक्ट। ये अकेला ही ऐसा है जो कि हार्मफुल होता है, ठीक है। तो ये प्यूपेशन कहाँ करता है, ठीक है, तो बिल्कुल कहाँ पर करता है, सोइल, लीव्स, ए आंसर बिल्कुल है ना, सोइल के अंदर। स्टेम ने याद रखना कहाँ पर करता है, सोइल के अंदर, ए आंसर आएगा। चलिए बताइए नेक्स्ट क्वेश्चन, फटाफट बताएं next question. Circular bore holes, ये मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान से सुनो। क्या है कि circular, circular bore holes in the boll plugged by the head of the larvae it characteristic symptoms of, ठीक है, कि कॉटन का जो बोल होता है, कॉटन वॉल के अंदर जो सर्कुलर हो, बोर होल बनते हैं, कॉटन के अंदर जो सर्कुलर बोर होल्स होते हैं और इस बोर होल्स का जो है ना ओपनिंग होती है वो लार्वा के द्वारा प्लग्ड रहती है, बंद रहती है। तो आप बताइए, ठीक है, फटाफट बताएं, pink bollworm, spotted bollworm, American bollworm या स्पाइनी बॉलवॉर्म, क्या आएगा आपको बताना है। सर्कुलर बोर होल्स, आपको इस लाइन को याद रखना है आपको, है ना, जब भी कभी ये क्वेश्चन आएगा ना तो याद रखना सर्कुलर बोर होल्स, ये मोस्ट इंपोर्टेंट पॉइंट है ना, आप इससे याद रखना। Circular bore holes, circular bore holes जो होता है, ठीक है, सर्कुलर बोर होल्स जो होता है क्वेश्चन नंबर सिक्स, तो इसको याद रखना। पिंक बॉलवॉर्म, पिंक बॉलवॉर्म, किसी किसी का आ रहा है ए आंसर, भाई इसका ना तो पिंक बॉलवॉर्म भी आंसर नहीं है, स्पॉटेड भी नहीं, अमेरिकन बॉलवॉर्म आंसर, याद रखना आप, ठीक है। अमेरिकन बॉलवॉर्म्स के कारण ऐसा होता है कि सर्कुलर बोर होल्स बनते हैं, किसके कारण, अमेरिकन बॉलवॉर्म्स के कारण। किसके कारण, अमेरिकन बॉलवॉर्म्स के कारण ऐसा होता है। किसके कारण ऐसा होता है भाई, अमेरिकन बॉलवॉर्म्स के कारण, याद रखना आपको इस लाइन को याद रखना। सर्कुलर बोर होल्स यह हमेशा अमेरिकन बॉलवॉर्म से बनता है, हेलिकोवर्पा आर्मीजेरा से। किससे बनता है, ठीक है, अमेरिकन बॉलवॉर्म, क्लियर है, अमेरिकन बॉलवॉर्म के कारण ऐसा होता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन अगला, फ्लेयर्ड स्क्वायर, ये भी मोस्ट इंपोर्टेंट है, ये आपसे पूछते हैं फ्लेयरिंग स्क्वायर सिम्टम्स होते हैं इन कॉटन ड्यू टू, किसके कारण, ठीक है, हेलिकोवर्पा आर्मीजेरा, बिल्कुल सही है ना। बताइए अगला क्वेश्चन है, flared square in cotton is caused by, flared square ये भी इंपॉर्टेंट है जो कि एग्जाम में बहुत ज़्यादा पूछा जाता है। Flared square symptoms in cotton, Spodoptera litura जिसको हम है ना सेमिलूपर कहते हैं, हेलिकोवर्पा आर्मीजेरा, पेक्टिनोफोरा गोसिपिला, एरियास बेटेला। फटाफट बताएं, ठीक है, इसका आंसर क्या होगा ना, फ्लेयर्ड स्क्वायर सिम्टम कॉटन किसके कारण ऐसा होता है। आशु गुर्जर का आंसर है डी, रविचंद्रन का आंसर है डी, सावंत साहू का आंसर है spotted bollworm, Simran C answer, meditation B answer, ठीक है, तो यहाँ पर करेक्ट आंसर क्या है? Flared squat, Earias vittella, spotted bollworm. किसके कारण? स्पॉटेड बॉलवर्म के कारण। ये भाई मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है, आप इस तरह गलती मत करो। इन क्वेश्चनों को आप है ना बिल्कुल रट के रखो हमेशा, क्योंकि एग्जाम में डायरेक्ट क्वेश्चन पूछे जाते हैं ना। स्पॉटेड बॉलवर्म के कारण होता है फ्लेयर्ड स्क्वाड। अरे भाई स्पॉटेड बॉलवर्म के कारण होता है, इसके कारण तो डबल सीट फॉर्मेशन होता है, डबल सीट फॉर्मेशन इसके कारण तो होता है डबल सीट फॉर्मेशन। कौन सा? डबल सीट फॉर्मेशन, क्लियर है? डबल सीट फॉर्मेशन होता है इसके कारण। जो स्टूडेंट गलत आंसर दे रहे हैं वो एक बार है ना याद करें अच्छे से, जल्दी ना दें, कोई बात नहीं है ना, क्योंकि ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो कि एग्जाम में अच्छे से मतलब बार बार रिपीट होते हैं। तो देखो डबल सीट फॉर्मेशन तो होता है किसके अंदर? पिंक बॉलवर्म के कारण। एरियास वेटेला जो है स्पॉटेड बॉलवर्म, एरियास वेटेला जो है स्पॉटेड बॉलवर्म इसको हम कहते हैं, इसी से होता है फ्लेयर्ड स्क्वाड। क्लियर है? जिन लोगों का आंसर सी था एक बार है ना, कोई बात नहीं, नेक्स्ट क्वेश्चन में ट्राई करो। नेक्स्ट क्वेश्चन, ये तीनों है ना, तीनों बॉलवर्म के एक क्वेश्चन है। The bollworms which cover the opening once it enter into the bolls. मतलब क्या होता है कि बॉलवर्म के जब इंटर हो जाता है ना तो उस ओपनिंग को कवर कर देता है, ये पता ही नहीं चलता कि इन्फेक्टेड हुआ है कि नहीं होना। इसलिए सबसे ज़्यादा मोस्ट सीरियस कॉटन बॉलवर्म होता है। तो बताइए कौन सा है कि भाई सबसे ज़्यादा सीरियस इसी को हम कहते हैं कि कॉटन के अंदर सबसे ज़्यादा मोस्ट सीरियस बॉलवर्म जो है, क्यों? क्योंकि जब वो इंटर हो जाता है तो जो ओपनिंग होती है उसको बंद कर देता है वो, तो पता ही नहीं चलता कि इन्फेक्शन हुआ है कि नहीं। तो इसका आंसर बताइए आप, pink bollworm, spotted bollworm, American bollworm या नन ऑफ दी। अब आंसर बताइए सही फटाफट, अब आंसर बताइए। क्वेश्चन नंबर आठ का answer Pariyar agro service A answer, Deepak A answer, Saraswati Patel American, Ashu Gurjar A answer, ठीक है, S Gupta A answer, fitness Frank American, Parmar pink bollworm, Ritesh American. तो इसका करेक्ट आंसर याद रखना पिंक बॉलवर्म। बस अगर ये गलती हो रही है तो तीनों अब गलती मत करना आगे से, ठीक है, तीनों का। अगर सर्कुलर बोर होल्स आता है तो आपको बताना है अमेरिकन, अगर ये आप पूछा जाता है फ्लैट स्क्वायर तो आंसर बताना है सीरियस बेटेला। अगर ये पूछा जाता है कि ओपनिंग के बाद कवर कर लेता है तो है पिंक बॉलवर्म, ठीक है। चलिए, आपने बोला था थोड़ा स्टैंडर्ड बढ़ाओ, अरे बोला था ना आपने कि थोड़ा सा स्टैंडर्ड बढ़ाइए क्वेश्चन का। एक बार सेशन को लाइक जरूर कर दें, है ना। अगर आपसे क्वेश्चन नहीं बन रहा कोई बात नहीं, घबराओ मत ही, इन क्वेश्चनों को डायरेक्ट याद कर लेना, क्योंकि एग्जाम में ज़्यादा पूछने की संभावना होती है ना। अगर याद नहीं आ रहा है, नहीं बन रहा है, कोई बात नहीं। मार्जिनल, देखो अब क्वेश्चन ध्यान से पढ़ना। Marginal downward rolling, coupling, yellowing, browning, bronzing and drying of cotton leaves, इतने सारे सिम्टम्स कॉटन में किसके कारण होते हैं, फटाफट बताएँ।
ये जो सारे सिम्टम्स हैं है ना, marginal downward rolling, coupling, yellowing, browning, bronzing, drying of cotton leaves is due to the characterised symptoms of white fly, cotton leaf hopper, bollworms या रेड कॉटन बग। फटाफट बताएं क्या आंसर आएगा। Marginal downward rolling, coupling, yellowing, है ना, ब्राउनिंग, ब्रोंजिंग, ये सारे जो सिम्टम्स होते हैं। रविचंद्रन परिहार का आंसर है ना B, cotton leaf hopper. Ravichandran cotton leaf hopper, Parmar red cotton bug, Deva B. तो देखो इसका करेक्ट रेड कॉटन बग नहीं है ना, लीफ होपर, ठीक है ना। लीफ होपर जो है जिसको अपन जैसिड भी कहते हैं, अरे भाई इसको हम जैसिड नहीं कहते, एमरेस्का बिगुटेला, इसके कारण आंसर आएगा बी, ठीक है। कॉटन किसके कारण, तो आंसर है कॉटन का लीफ होपर जिसे हम जैसिड भी कहते हैं, इसके कारण। चलिए next question, red cotton bug, red cotton bug जो है कहाँ अंडे देती है, ले एग्स ऑन। फटाफट बताएं रेड कॉटन बग जो है कहाँ अंडे देती है, फटाफट बताइए। रेड कॉटन बग जो है कहाँ अंडे देता है, दस का आंसर बताइए आप। एक बार लिंक को शेयर कर दो। रेड कॉटन बग जो है कहाँ अंडे देता है, red cotton bugs lay eggs on soil, upper side of leaf, bolls या फ्लोरल पार्ट्स। फटाफट बताएं क्या आंसर आएगा। रेड कॉटन बग, कोई आंसर बी दे रहा है, कोई सी दे रहा है। रेड कॉटन बग सोइल के अंदर देता है, याद रखना कहाँ पर, सोइल के अंदर। कहाँ पर अंडे देता है, सोइल के अंदर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, चलिए फटाफट नेक्स्ट क्वेश्चन बताएं आप। Bunchy top appearance in growing of sugarcane due to the formation of side shoot is the characteristic symptoms of. Sugarcane के अंदर जो बंची टॉप अपीयरेंस होता है, शुगर कैन के अंदर जो बंची टॉप अपीयरेंस होता है ये किसके कारण बनता है? शुगर कैन के अंदर जो बंची टॉप अपीयरेंस होता है ये किसके कारण बनता है, फटाफट बताएं। शुगर कैन के अंदर जो बंची टॉप अपीयरेंस होता है किस कारण, top shoot borer, early shoot borer, internode borer या ऑल ऑफ दी। तो ये किस कारण, टॉप शूट बोरर, जो टॉप शूट बोरर होता है ट्राइपोफेगा ठीक है, नेवेला आपने नाम पढ़ा होगा, स्क्राइगोफेला नेवेला, या फिर ट्राइफोराइजा, ट्राइफोराइजा, ठीक है, या ट्राइफोराइजा नेवेला। चलिए अगला क्वेश्चन है, sugarcane sets filled with the soil. ये भी मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है, ये भी मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान से सुनना। Sugarcane sets filled with soil, ऐसे कैरेक्टरिस्टिक सिम्टम्स हो, किसका सिम्टम्स के कारण शुगर केन के सेट में बीच में मिट्टी भर जाती है? आप इसको आंसर बता सकते हैं, अगर थोड़ा आप दिमाग लगाएंगे तो इसका आंसर आप बता सकते हैं। फटाफट बताएं, इसका आंसर बता सकते हैं। Sugarcane sets filled with the soil, फटाफट बताइए इसका आंसर क्या। क्वेश्चन नंबर बारह का आंसर बताएं। Shoot borer, termite, scale insect या फिर वुडी एप्पल, वुली एप्पल, फटाफट बताएं। Sugar cane set with fill, देखो भाई मिट्टी जो होती है, मिट्टी दीमक लेके आता है। अरे मिट्टी सिर्फ दीमक ही भर सकता है ना, थोड़ा दिमाग लगाओ कि मिट्टी भरेगी है ना, सेट्स के बीच में क्या भर जाना है, तो सोइल की बात कर रहा है, तो वो दीमक ऐसा काम कर सकता है क्योंकि यही सोइल के अंदर रहता है ना। मैंने आपसे बोला था कि ये सोइल के अंदर रहता है, किसके अंदर? सोइल के अंदर, ठीक है, टर्माइट। चलिए क्वेश्चन नंबर तेरह, शुगर कैन रूट बोरर। ध्यान से क्वेश्चन को सुनना है आपको, क्वेश्चन को ध्यान से सुनना है, ठीक है। Sugar cane root borer Amylocereia depressella attacks, किस पर सबसे पहले अटैक करता है? रूट पे या सूट पर, लीव्स पर या फ्लावर पर? फटाफट बताएं। Sugar cane root borer Amylocereia depressella attack सबसे पहले किस पर अटैक करता है? चलिए बताइए आप, क्या आंसर आएगा? मैं एक बार फिर से कह रहा हूं, क्वेश्चन को एक बार ध्यान से पढ़ें, गलती ना करें। नाम खाली रूट बोरर, रूट पर नहीं करता, पहले सूट पर करता है। पहले याद रखना सूट पर अटैक करता है, है ना, डेड हेड फॉर्मेशन कर देता है सूट के अंदर। खाली नाम ही रूट बोरर है, पहले अटैक सूट पर करता है। अरे आंसर बी आएगा, सी नहीं आएगा, है ना, आंसर बी आएगा, सूट पे करता है। आप अगर जो एंटोमोलॉजी की है ना रेफरेंस बुक है टीबी प्रसाद, एंटोमोलॉजी की, एंटोमोलॉजी की आती है बुक टीबी प्रसाद से राइटर जो है, उसके अंदर जब आप सिम्टम्स पढ़ोगे इसके, तो उस, उसके अंदर सिम्टम्स में लिखा हुआ है कि सबसे पहले अटैक सूट में करता है। किस में करता है? सूट के अंदर करता है, इसलिए आंसर है ना क्या है, बी। नाम भाई रूट में करता है लेकिन सूट में पहले करता है। चलिए अगला क्वेश्चन आपको ध्यान से बताना है, अगला क्वेश्चन आपको ध्यान से पढ़ना और बताना है। क्वेश्चन नंबर चौदह, ओनली ब्रूचिड्स, ठीक है, ब्रूचिडी फैमिली जो होती है ना, हम बात कर रहे हैं स्टोर ग्रेन पेस्ट की। Only bruchids which attack groundnut in storage is, मूंगफली के अंदर, ठीक है, मूंगफली के अंदर ओनली ब्रूचिड्स, मूंगफली के अंदर कौन सा स्टोर ग्रेन पेस्ट है जो अटैक करता है, आपको बताना है, जो ब्रूचिडी फैमिली का होता है। फटाफट बताइए, जो ब्रूचिडी फैमिली का होता है, फटाफट बताएं।
क्या आंसर आएगा? कैलोसुब्रुकस, कैलोसुब्रुकस माइन्यूटस, कैरियोडोन सेरेटस या none of these. Santosh Khude C answer, Parihar B answer, Jitin Chauhan B answer, Ashu Gurjar B answer. Only bruchids जो कि ग्राउंडनट के अंदर अटैक करता है, फटाफट बताएँ। ओनली ब्रूचिड जो कि ओनली ग्राउंडनट के अंदर अटैक करता है, क्या आंसर होगा भाई? कैलोसुब्रुकस चाइनेंसिस या जो भी है, ये तो आपको पता है पल्स बीटल है एक प्रकार से। अरे एक प्रकार से पल्स है तो इसको आंसर क्यों लगा रहे हो आप? यहाँ बात चल रही है ग्राउंडनट की, आंसर आएगा सर, है ना, ठीक है, Caryodon serratus groundnut beetle, groundnut beetle होता है ना, ये आंसर आएगा। ये थोड़ा आप कॉमन सेंस लगाते तो कैलोब्रुकस तो एक प्रकार से पल्स बीटल है। अरे हाँ या ना, कैलोसुब्रुकस तो एक प्रकार से पल्स बीटल है। अरे भाई बात समझो, कैरी है ना, ग्राउंडनट बीटल आंसर होगा, ये ब्रुचिडी फैमिली का स्टोर ग्रैंड पेस्ट, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, which one of the following not correctly matched, कौन सा नॉट करेक्टली मैच्ड है? देखो ये क्वेश्चन बहुत ही स्टैंडर्ड है जो कि एग्जाम में पूछने की संभावना बहुत ज़्यादा है। इन क्वेश्चनों की एग्जाम में आने की पॉसिबिलिटी बहुत ज़्यादा है। अगर आपसे नहीं बन रहा कोई बात नहीं, आप इन क्वेश्चनों को याद कर लेना सीधा सीधा, ठीक है। हो सकता है क्वेश्चन इससे डायरेक्ट आपके एग्जाम में मिल जाए आपको। आपको बताना कौन सा सही नहीं है। अब इतने सारे देखो कि है ना, dried leaflet with galleries in older coconut fronds, तो ये क्वेश्चन के अंदर चार क्वेश्चन है कि भाई बिल्कुल सही है, ये वाला ऑप्शन क्या है, बिल्कुल सही है, है ना, कि है ना ब्लैक हेडेड कैटरपिलर जो होता है उसके कारण यही सिम्टम्स आते हैं, बिल्कुल सही है। दूसरा yellowing of coconut leaves in patches, बिल्कुल सही है। तीसरा white speckling upper surface of coconut lacewing, बिल्कुल सही है। Soot holes on the coconut trunk, ये गलत है क्योंकि ये राइनोसेरस बीटल करता है। ये जो है फोर्थ वाला, ये क्या है, नॉट करेक्टली मैच्ड। ये जो फोर्थ वाला ऑप्शन है ना, यहाँ पर लिखा माइट, ये नहीं करता, एक्चुअली ये राइनोसेरस बीटल करता है। राइनोसेरस बीटल आपने नाम सुना होगा, हाँ या ना, ठीक है, सुना होगा कि नहीं। तो ये ट्रंक के अंदर वो करता है, ठीक है, ट्रंक के अंदर है ना, ट्रंक के अंदर है ना जो सूट कौन राइनोसेरस बीटल, यहाँ पर लिखा माइट, तो आंसर क्या होगा, डी। चलिए इन क्वेश्चनों को आप याद कर लेना सीधा सीधा भाई, स्टैंडर्ड क्वेश्चन है जो एग्जाम में आने की पॉसिबिलिटी बहुत ज़्यादा है। अगला इन कोकोनट स्टेम, और ये वाला मोस्ट Important क्वेश्चन है, कई एग्जाम में पहले आ चुका है। ये जो क्वेश्चन हम बात कर रहे हैं ये क्वेश्चन मोस्ट Important है जो कि एग्जाम में कई बार आ चुका है। इन कोकोनट स्टेम और root injection technique is used to for the management of, हम मोनोक्रोटोफोस का इंजेक्शन भर के लगाते हैं रूट और शूट के अंदर, किस इंसेक्ट को कंट्रोल करने के लिए, ठीक है।
फटाफट बताएं क्या आंसर आएगा, rhinoceros beetle, red palm beetle, scale या ब्लैक हेडेड कैटरपिलर। ये क्वेश्चन कई एग्जाम में आ चुका है पहले, ये क्वेश्चन जो है पहले कई एग्जाम में आ चुका है। इन कोकोनट स्टेम और root injection technique use to the management of, ठीक है, ये क्वेश्चन पहले कई एग्जाम में आ चुका है। करेक्ट आंसर है ब्लैक हेडेड कैटरपिलर, ठीक है, याद रखना black headed caterpillar is the correct option. कौन? Black headed caterpillar is the correct option, D answer बिल्कुल सही है। अगला, mines on leaves, leaf मारे है ना, mines on leaves and bore holes on tender shoot and tubers it potatoes caused by. अगला क्वेश्चन आपके सामने ये है, अगला क्वेश्चन क्या है, ध्यान से सुनना। Mines on leaves and bore holes on tender shoots and tubers in potato are caused by. फटाफट बताना है। Mines on leaves and bore holes on tender shoot and tubers in potato caused by the cutworm, potato tuber moth, aphid या बीटल। फटाफट बताएं। गुड इवनिंग पुतिन भाई, बहुत लेट आए हो आज तुम। क्या आंसर आएगा? बिल्कुल है ना बी आंसर, सभी का बिल्कुल बी आंसर सही आ रहा है। पोटैटो ट्यूबर मोथ है ना, पोटैटो ट्यूबर मोथ। जो स्टूडेंट पहली बार इस लाइव क्लास को देख रहे हैं, ये लाइव क्लास डेली नाइन पी एम पर चलती है, है ना, नाइन पी एम पर डेली चलती है, नौ से लेकर दस तक। तो आप अगर आप पहली बार आएँ तो आप डेली नौ से दस पर इस पर जुड़े रहें, ठीक है ना। पोटैटो ट्यूबर मोथ के कारण, पोटैटो बीटल तो होता ही नहीं, पोटैटो ट्यूबर मोथ और कटवॉर्म दो ही होते हैं एक इंपॉर्टेंट, मेन इंपॉर्टेंट तो यही होता है। परिहार एग्रो सर्विसेज। चलिए, notching of brinjal leaves is caused by the feeding of, ये आपके लिए नया क्वेश्चन है, शायद आपने पहले पढ़ा भी नहीं है क्वेश्चन। डायरेक्ट मैं आपको आंसर बता देता हूँ। अगर ये क्वेश्चन आपसे एग्जाम में आता है कि notching of brinjal leaves is caused by, तो आंसर है एस वीविल, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, ये क्वेश्चन आपने पढ़ा हुआ है, ये क्वेश्चन आपने पढ़ा हुआ है। चलिए अगला, mining and sclerotization of the cabbage leaves, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है माइनिंग, ठीक है, माइनिंग क्वेश्चन नंबर उन्नीस का, mining and sclerotization of the cabbage leaves, ये आप बता सकते हो, सभी लोग इसका आंसर बता सकते हैं आप, ठीक है, फटाफट बताइए, बताएं क्या आंसर आएगा। यहाँ पर आंसर आ रहा है रविचंद्रन ए आंसर है, दीपक ए आंसर है, मनत कौर ए आंसर है, आशु गुर्जर ए आंसर है, मंजू ए आंसर है, सिमरन ए आंसर है, संतोष बी आंसर है। हिंदी, हिंदी यार अब कैसे बताऊँ, है ना। स्केलेटाइजेशन का मतलब क्या होता है, एक प्रकार से कंकाल टाइप, पूरी पत्तियों पत्तियों को खाया जाएगा, बीच में ऐसे है ना आपको लाइनिंग लाइनिंग सी मिलेंगी बस ओनली, बीच बीच का ग्रीन मैटर ये खा जाता है, ठीक है। ये डायमंड ब्लैक मोथ याद रखना, सीधा डायमंड ब्लैक मोथ जो होता है ना, प्लूटेला जाइलोस्टेला उसके। चलिए अगला मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है, अगला ये भी मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है, क्या ध्यान से सुनना, क्या मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है कि release of larval parasitoid Cotesia plutella. देखो आप ये बता सकते हो, Cotesia plutella is reduce to the damage of the following pest. किस पेस्ट को कंट्रोल करने के लिए हम लार्वल पैरासिटोइड, जिसका नाम क्या है, जिसका नाम कोटेसिया प्लूटेला है, जिसको रिलीज किया जाता है, तो किस कीट के नियंत्रण के लिए, आपको बताना है किस कीट के नियंत्रण के लिए, फटाफट बताएँ किस कीट के नियंत्रण के लिए, बताएँ आप। अब आप बता सकते हो बिल्कुल। अभी मैंने आपको डायमंड ब्लैक मोथ का साइंटिफिक नेम बताया है, अगर आपको डायमंड ब्लैक मोथ का साइंटिफिक नेम पता है तो इसका आंसर आप आसानी से लगा सकते हैं, प्लूटेला जाइलोस्टेला, और यहाँ पर लिखा प्लूटेला, तो diamond black moth is the correct answer. अरे भाई Plutella xylostella diamond black moth का करेक्ट साइंटिफिक नेम, और यहाँ पर है कोटेसिया प्लूटेला, तो आप इसको रिलेट कर सकते हैं बिल्कुल डायमंड ब्लैक मोथ से। चलिए question number 21, polu beetle Longitarsus nigripennis. Polu beetle जो होता है, पोलू बीटल किसका एक इंपॉर्टेंट पेस्ट होता है? पोलू बीटल, ये एग्जाम में बहुत पूछते हैं भाई। Polu beetle is the important pest of, polu beetle किसका एक इंपॉर्टेंट पेस्ट होता है, फटाफट बताएँ। आजकल लेवल थोड़ा ज़्यादा है as compare to other days, ठीक है कि नहीं, इसलिए ज़्यादा है क्योंकि ये एग्जाम में डायरेक्ट पूछने की संभावना इन क्वेश्चनों की ज़्यादा होती है, इसलिए। पोलू बीटल किसका एक इंपॉर्टेंट पेस्ट है? क्या आंसर? पेपर आंसर है, ब्लैक पेपर भाई, अरे काली मिर्च का पेस्ट है ये, ठीक है, ब्लैक पेपर का, कार्डेमम का नहीं, पोलू बीटल मेन इंपोर्टेंट पेस्ट किसका होता है? ब्लैक पेपर का, ठीक है। नेक्स्ट क्लास में थोड़ा कम कर देंगे लेवल को, है ना, नेक्स्ट क्लास के अंदर कम रखेंगे। ये एंटोमोलॉजी थी ना, इसलिए आपका ही कहना था कल, अरे सर आप लेवल नहीं बढ़ा रहे।
चलिए, drying and withering of terminal shoots in citrus, ठीक है, सीधा सीधा याद कर लेना इन क्वेश्चनों को, और कुछ नहीं तो आप याद तो कर सकते हैं। आपके लिए इतना फ़ायदा हो गया कि आपको ये जो क्वेश्चन एग्जाम में अगर डायरेक्ट देखते हो तब आपसे आंसर नहीं बन हो सकता है, इनमें से एक क्वेश्चन आपके एग्जाम में आ जाए तो आपका फ़ायदा हो जाए, ठीक है कि नहीं। Drying and withering of terminal shoots in citrus with the presence of large number of ants the attack of, तो इसका करेक्ट आंसर है सिट्रस साइला, सीधा सीधा याद कर लो, ठीक है। ये एंटोमोलॉजी है इसलिए लेवल तो रहेगा क्योंकि सिम्टम्स हैं यार। अगला question, which one of the following not correctly matched, which one of the following is not correctly regarding the damage symptoms, ठीक है, आपको बताना है कि कौन सा करेक्टली मैच नहीं है। क्वेश्चन नंबर 23 का आंसर आपको बताना है, क्वेश्चन नंबर 23। हाँ कल से मिक्स रखेंगे, अरे कल बोल दिया था ना मेरे भाई कार्तिक कि एंटोमोलॉजी का है ना, पहले आपने कल बोल दिया था कि एंटोमोलॉजी की एमसीक्यू रखेंगे। आपको बताना है क्वेश्चन नंबर 23 सिम्टम्स है ना, galleries and are formed inside the stem, citrus shoot and black borer, बिल्कुल सही है ये वाला, ठीक है। इसके बाद rooting of citrus fruit and legless larvae inside, ये गलत है। तो हमारा जो आंसर है ना डैमेज कौन सा करेक्ट नहीं है, बी आंसर है। इसके बाद डिफोलिएशन ऑफ सिट्रस बिल्कुल सही है ये वाला, जिगजैग बिल्कुल सही है, तो आपको आंसर याद रखना बी। इसका आंसर बताइए आप। इन पोमोग्रेनेट बैगिंग, ये तो आप बता सकते हैं, इन पोमोग्रेनेट इसका आंसर आप बिल्कुल बता सकते हैं 24 का। In pomegranate bagging of fruits with polythene cover is done about the damage of, बताइए फटाफट। कल क्वेश्चन का लेवल थोड़ा कम रखेंगे, कोई बात नहीं है ना, आज ऊपर से जा रहे हैं तुम्हारे, लेकिन ऊपर से इसलिए जा रहे हैं क्योंकि ये एंटोमोलॉजी है, थोड़ा एंटोमोलॉजी के अंदर सिम्टम्स अगर आपने सारे याद नहीं रहते हमको, इसलिए। क्या आंसर आएगा? देखो इस क्वेश्चन में आप गलती कर रहे हैं, इस क्वेश्चन में आप गलती कर रहे हैं, है ना। इसमें 90% स्टूडेंट गलत आंसर दे रहा है, क्यों? क्योंकि क्वेश्चन को जल्दी पढ़ रहा है, क्वेश्चन को जल्दी पढ़ के गलत आंसर दे रहे हैं। भाई अनार बटरफ्लाई होता है तो ये बटरफ्लाई थोड़ी है, अनार बटरफ्लाई होता है, अनार बटरफ्लाई, तो आप ये आंसर क्यों दे रहे हो? ये कोई बटरफ्लाई थोड़ी है, ये तो फ्रूट फ्लाई लगा है। अरे अनार बटरफ्लाई जो है, ठीक है, ये थोड़ी है, ये अनार बटरफ्लाई या फ्रूट बोरर, याद रखो एक ही बात है, अनार बटरफ्लाई या फ्रूट बोरर जो है, इन दोनों के लिए क्या करते हैं हम, याद करना बैगिंग पॉलीथीन कवर से, ठीक है, फ्रूट बोरर आएगा। भाई ये जो आंसर मत लगाओ, ये तो फ्रूट फ्लाई है, अनार बटरफ्लाई के लिए करते हैं या फिर फ्रूट बोरर के लिए। चलिए Question number 25, question number 25, groundnut leaf miner pupates, groundnut leaf miner कहाँ दे देते हैं? आज का लेवल थोड़ा ज़्यादा हो गया, लेकिन लेवल आपको इन क्वेश्चनों को याद कर लेना। देखो मैं बार बार बोल रहा हूँ, एंटोमोलॉजी के अंदर कुछ क्वेश्चन ऐसे आते हैं एग्जाम में जो हमने नहीं पढ़े होते हैं, तो मेरी कोशिश यही है आपको कि वो क्वेश्चन आपको मिले, आप सीधा याद कर लो अगर कुछ क्वेश्चन नहीं मिलते हैं तो। ग्राउंडनट लीफ माइनर प्यूपेट्स तो बिटवीन द वेब्ड लीफलेट्स, ठीक है। चलिए, curly leaf tip with poor pod set in mustard, curly leaf tip with poor pod sets in mustard it characteristic symptoms हो, फटाफट बताएं। Curly leaf tip with poor pod set in mustard. Next कल की जो क्लास रहेगी लेवल थोड़ा कम रहेगा ना, चिंता मत करो। कभी-कभी ऐसा होता है कि है ना, तुम्हारा कहना रहता है कि नहीं लेवल बढ़ाओ, तो मेरे हिसाब से चलने दो, तुम्हारा सही काम चलेगा। करली लीफ बिट है ना, ये आएगा एफिड से, है ना, याद रखना किसके कारण, एफिड से, मस्टर्ड एफिड, ये बिल्कुल सही है ना, mustard aphid, Lapappus arisaemae. Question number 27, the bacteria responsible for the staining of the cotton fibre, ये क्वेश्चन बहुत बार एग्जाम में पूछ लिया। अच्छा बुलाया था, अरे आज क्वेश्चन थोड़ा हार्ड थे है ना, कल उनको बोलना इजी रहेंगे क्वेश्चन। देखो यार, देखो आप कॉम्पिटेटिव एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हो तो आप क्या हार्ड क्या लो ये मत सोचो, आप तैयारी कर रहे हो तो आपको हर फेस के लिए तैयार रहना चाहिए। हो सकता है कभी-कभी एग्जाम में टफ क्वेश्चन आ जाते हैं, हो सकता है इनमें से कोई क्वेश्चन आपको एग्जाम में मिल जाए, ठीक है कि नहीं। फिटनेस फ्रैंक बॉक्सर, कोई बात नहीं, कल से आपको इजी लेवल रखेंगे ना, मीडियम वाला मॉडरेट वाला रखेंगे। तो इसका ये एग्जाम में डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा हुआ कई बार, ये एग्जाम में कई बार क्वेश्चन आया हुआ है, ठीक है। The bacteria responsible for the staining of the cotton fibre is, ठीक है, तो इसका आंसर है नेमेटोस्पोरा गोसिपी। इसका करेक्ट आंसर क्या है, नेमेटोस्पोरा गोसिपी। ये क्वेश्चन कई बार एग्जाम में आ चुका है, सी आंसर है ना। Stripping of sugarcane leaves minimize the attack of, stripping of sugarcane leaves minimize the attack of early shoot borer, mealybug, scale insect या टॉप। तो इसका आंसर मैं बता देता हूँ, मिलीबग्स। क्वेश्चन नंबर 29, ऐसे पोटैटो का वो कौन सा पेस्ट है जो फील्ड प्लस स्टोरेज दोनों में अटैक करता है, ठीक है। Which one of the pest attack tuber, potato attacks the tuber both field and storage. कौन सा पोटैटो का फील्ड है जो फील्ड प्लस स्टोरेज दोनों कंडीशन में अटैक करता है? क्वेश्चन नंबर 29, फटाफट बताएं।
क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन बताइए। Potato tuber moth, B answer. देखो ये इंपॉर्टेंट है, कुछ क्वेश्चन का लेवल थोड़ा ज़्यादा था। Irregular holes on the cucurbit beetles, irregular holes on the cucurbit beetles is damage symptoms, फटाफट बताएं। Irregular holes on the cucurbit beetle, फटाफट बताइए। लास्ट क्वेश्चन है अपना। Irregular holes on the cucurbit, fruit fly, flea beetle, red pumpkin beetle, irregular holes on the cucurbits. C answer आएगा, बिल्कुल रेड पंपकिन बीटल, बिल्कुल सही आंसर है ना, रेड पंपकिन बीटल। ठीक है, तो आज जो अपने क्वेश्चन थे थर्टी थे, थोड़ा लेवल ज़्यादा था ना, लेवल जो था थोड़ा ज़्यादा था, ज़्यादा तो नहीं था, कुछ क्वेश्चन मॉडरेट थे, कुछ ज़्यादा लेवल वाले थे, तो आप इनको याद कर लेना यार, ठीक है, इनको आप याद कर लेना, ठीक है। कल से थोड़ा मॉडरेट रखेंगे, ज़्यादा नहीं रखेंगे लेवल, लेकिन कभी-कभी तो आपको एग्ज़ाम में अपन देखो हर एग्ज़ाम परिस्थिति के लिए तैयार रहना चाहिए हमको कि भाई एग्ज़ाम हो सकता है इनमें से कोई क्वेश्चन आ गया डायरेक्ट अपने को मिल गया, ठीक है कि नहीं। तो हम नेक्स्ट क्लास के अंदर फिर अपन मॉडरेट रखेंगे, हिंदी इंग्लिश की कोशिश करेंगे ना। चलिए, हाँ मॉडरेट मिक्स लेकर आएंगे बिल्कुल, हाँ नेक्स्ट क्लास के अंदर आपको मिक्स मिलेगी सारे सब्जेक्ट की, है ना, मिक्स क्यूज बिल्कुल, ओके, आपको क्या मिलेगी, मिक्स क्यूज मिलेगी। चलिए, आप सभी को समझ आया होगा बिल्कुल, ठीक है। तो भाई जो स्टूडेंट चैनल पे पहली बार हैं तो उनका एक काम बनता है कि चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब कर दें, बस इतना सा काम कर लें, है कि नहीं। अगर आपको किसी प्रकार की एग्ज़ाम की तैयारी करना है, गवर्नमेंट एग्ज़ाम एग्रीकल्चर में, तो आप मेरे से बिल्कुल पढ़ सकते हैं एग्रीकल्चर के सारे सब्जेक्ट, ठीक है। ये मैं, है ना, इस इसकी जो पीडीएफ है सारी संडे के दिन डल जाएंगे ना, जितना भी हम वन से लेकर जितने भी है ना, मंडे से लेकर सैटरडे तक जो भी हम पढ़ रहे हैं, मंडे टू सैटरडे, इनकी सबकी जो पीडीएफ आपको एक साथ मिल जाएगी Telegram channel पर, ठीक है। इनकी जो पीडीएफ है वो आपको मिल जाएगी, ठीक है। आपको Telegram channel पर है ना, जो ABHYAAS AGRI ACADEMY का Telegram channel, वहाँ पर आपको पीडीएफ मिल जाएगी, ठीक है। मंडे से लेके एक से लेकर कहाँ तक की अपनी छः तारीख वाली यहाँ ना, ठीक है। जितनी भी क्लासेस हमने लिए हैं वो सभी आपको मिल जाएंगी। चलिए मिलते हैं फिर हम नेक्स्ट क्लास के अंदर, तब तक के गुड नाइट।